राम राम नून प्रणाम भाई सबने। उम्मीद है सब बहुत मज़े में हो, मैं भी बिल्कुल मज़े में हूँ। ये QNA का व्लॉग जो मैं दो दिन तीन दिन पहले एक स्टोरी डाली कि सबके सवालों का जवाब मिलेगा, पूछो जो भी पूछना है। तो बहुत लोगों ने बहुत सारे सवाल पूछे हैं जो मैंने इस फ़ोन में स्क्रीनशॉट ले रखे हैं, देख सकते हो आप, ठीक है। ये देखो, तो सबके सवालों का जवाब देना तो इम्पॉसिबल है, दस हज़ार सवाल आ, लेकिन एक ही सवाल बहुत लोगों ने सेम सेम पूछ रखा है। तो जितनी भी कोशिश होगी आठ मिनट दस मिनट का व्लॉग में मैं सबके सवालों का जवाब दूंगी। तो थे रेडी रहो सुनने खातर, क्योंकि मैं शुरू होने वाली हूँ जवाब देने खातर, <laughs> ठीक है। तो सारों पहलो सवाल है भाई, सीरियल में दया वापस कब आएगी? <laughs> वो एक नाटक है नी भाई दयालो, तो मन ठा को नहीं ठोक के दया वापस कद आओगी, मैं माफी चाहूँ। लेकिन ये व्लॉग में लगभग सबके सवालों का जवाब थाने मिल जाएगा, बारी बारी थे ना पूछियो। और कमेंट ऑन क्यों नहीं रखती, कमेंट ऑन ही खातर को रखूं कि बहुत लोगों का मतलब के क्या करे नेगेटिव पॉजिटिव हर डाल का कमेंट होए, तो मैं सबका जवाब को नहीं दे सकूं, बस जो मेरे प्यार करे बनत तो ही बोल सकूं, love you thank you so much, थे प्यार बनाई रखो। और कमेंट पढ़ने का टाइम को नहीं हो, फेसबुक youtube instagram पर थोड़ा बहुत पढ़नो भी होए। तीन लाख रुपया घर का फीस भर रखी है दृष्टि मार देगा मन, वो तो पार्ट टाइम है, ठीक है। और जल्दी मैं नया बिजनेस शुरू करने जा रही हूँ, तो रेडी रहो, आप सबके प्यार की तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। दूसरा सवाल है, आपने जोधपुर में सगाई की है क्या? शादी बिश्नोई से ही करोगे ना जी? हाँ जी, सौ टका प्योर बिश्नोई जो उनतीस के उनतीस रूल फॉलो करे, चाय भी कौन पिए, उस बिश्नोई से मैं शादी करूंगी। और बिश्नोइयों में ही मेरा रिश्ता हुआ है जी, तो शादी भी जल्दी है, आगे जवाब दे दूंगी, रुको। क्या ये आपकी सगी भाभी है क्या? वाह दी वेरी नाइस, आप तो बहुत लकी हो जो इतना अच्छा ससुराल मिलेगा आपको। Thank you जी। वो मेरी सगी भाभी तो नहीं है, लेकिन सगी जैसे ही है, और उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा भी मन मान सम्मान दियो, तो बांगो मैं शुक्रगुजार हूँ। आपके पार्टनर क्या बिजनेस करते हैं? ऐसा ना बोलना कि बाद में बताऊंगी, QNA है तो जवाब तो चाहिए ना। <laughs> कि कौन है वो क्यूट सजन भी पूछी है। तो मेरे हस्बैंड का जी हाईवे बनाने का काम है, कंस्ट्रक्शन का काम है, एन एच ए आई के टेंडर लेते हैं वो डायरेक्ट, ठीक है। तो देसी भाषा में कह दिया तो जी ठेकेदार रोडांगा जो होया करे। अभी हमारा काम हरियाणा और राजस्थान से भी बाहर आउट ऑफ स्टेट चल रहा है, कित चल है वो थे जान और के करोगा, लेकिन अच्छा लेवल को काम है, हम सबलेट पे काम देते हैं लोगों को। आप हिसार में मीटअप कब कर रहे हो दीदी? <laughs> अमरीश पुरी हूँ के मैं हिसार में मीटअप करूँ, पागल हूँ, मेरे मिलन कौन आओगे ठोकिया <laughs> बेइज्जती कराओ मेरी। ब्याह में मीटअप कर लिया, आप मेरे ब्याह में आ जियो। एक ही बात पूछनी थी, आपने पापा को पीछे बिठाया गाड़ी में, खुद आगे होगी स्टार तो अपने घर पे, लेकिन माँ बाप सबसे पहले होते हैं। इंगो मैं जवाब बढ़िया दूंगी जी। बात यह है कि मेरो पापा आगे बैठने में बिल्कुल भी कंफर्टेबल को नहीं होवे, हमेशा ही वो हमेशा पीछे बैठना ही प्रेफर करते हैं। वरना मैं मेरे पापा ने हमेशा ही कहा पापा थे आगे बैठ जाओ, थारा गोडा दुख है थे गोडा लंबा कर लियो, लेकिन मेरे पापा का मैं तेरे माँ का नहीं बैठूंगो, बांगो लोग लुगाई प्यार तो है के करा, ठीक है। और लारे बैठ गए ही पापो खुश है, आगे तो बैठ रोडी में यूं कह मन तो लगा जान मैं घुरी में बढ़ गयो, तो के करा बताओ। फिर गाड़ी वो चलावे तो मैं बांगे बराबर बैठ जाऊं, अंकित चलावे तो मैं लारे बैठ जाऊं या अंकित के बराबर बैठ जाऊं, मन लारे थोड़ी मूंझनी सी आवे। और मेरा पापा खुद कौन बैठे, मैं था ना पूछवा भी दूंगा। अभी वे गांव में जा रहे लोग लुगाई दोनों ही। फूफा जी को के नाम है? बुआ जी। नाम तो मैं तो बा नहीं गया करूं, सुनो के नाम तो मैं लियो ही कोनी कदे। आप रिप्लाई नहीं करोगे क्या? क्या पूछें आपसे? तो जी आप इस बार बहुत गलत थे, मैं सब खातर रिप्लाई करन खातर स्पेशल व्लॉग बनाने लग रही हूँ। हमें देखना ऐसा है कौन सूरवीर पैदा हो गया जो तुझसे शादी कर रहा है। मेरे कांटा लाग रहे हैं जो मेरे ब्याह कौन करे। बहुत हंस दो खेल दो राजी हो गए ब्याह के लिए जान लाग रही है। मन खुद पसंद किया उसने मुझे, उसको मेरे जैसी ओपन माइंडेड लड़की ही चाहिए थी, तो उन्होंने खुद मेरे घर पे रिश्ता भेजा है, ना कि हमने सामने से रिश्ता भेजा है, समझे जी। आपके हस्बैंड को भी दिखाओ वीडियो में। क्या आपका ससुराल सिरमंडी में है? नहीं जी, मेरा ससुराल सिरमंडी में नहीं है, जोधपुर में ही है, किसी एरिए में है, वो मैं वक्त आने पे बता दूंगी। एक ही बात पूछनी थी, अपने पापा को पीछे बिठाए, ठीक हो तो हो गयो।
आपकी शादी कब की है जी? मार्च में भी हो सके और अक्टूबर में भी हो सके, अप्रैल में भी हो सके, कंफर्म नहीं है अब तक कुछ भी, क्योंकि बांगो बाहर काम चल है तो बन लगभग बाहर रहना पड़े भी रीजन हो। ठीक है। आप अपने हस्बैंड की शक्ल क्यों नहीं दिखा रहे हो? क्योंकि my husband is very very भुंडा, इसलिए नहीं दिखा रही हूँ। <laughs> मेरो भी भुंडो है, यानी कि मैं तो सुनी हुई को नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा सुन थी, टोक लगा दियोगा जद कौन दिखाऊं। दी आपकी सैलरी का राज कैसे कमाती हो इतना इतना इतना? इसो की को नहीं, बस दाल रोटी वालो गुजारो होवे, ठीक है, और की घना कौन कमाऊं मैं। और आपकी सैलरी, आपकी कमाई और उम्र नहीं बतानी चाहिए, वेदम लिखेड़ी है <clears throat> क्योंकि वो कम होती है। बस जो भी है आप सबके प्यार से कमा रही हूँ, अब तो ही कह सकूँ। गांव कौन सा है आपका, क्या काम करती हो? जी मैं एक इन्फ्लुएंसर हूँ, जो कि आप सब देखते ही हो, वीडियो यूट्यूब पर, फेसबुक वगैरह पर डाल के दो दाल रोटी वाला पीछे तो आ ही है। और गांव है मेरा चबरवाल। आप शादी कहाँ से करोगे? ब्याह तो मैं मेरे घर ही करूँगी जी, छोरी आंगन में पर जड़ी अच्छी होवे, मैं कोई फंड कौन करा मैरिज पैलेस वगैरह में। ढाणी करना अपने चार किला बढ़िया जमीन है, बम टेंट लगा दिया, दो किला में पार्किंग लगा दिया और गाँव में ही करा जी, नहीं गाँव वाला ने के ठा पड़े। फ्यूचर पार्टनर तो दिखा दियो दीदी, थारो कितो के वेट कराशो, यही ये सवाल है भाई, यही है। <laughs> दी थे जेठ जी जेठानी जी को तो माने बता दियो भी, पार्टनर को भी बता दियो, के बताऊं। सोशल मीडिया पर नहीं डालना चाहिए भाई ब्याह पहला, लेकिन फिर भी मैं बहुत ओपन माइंडेड हूँ, बहुत अच्छी डाल रहा, कोई बता भी कौन सके कि मेरी अरेंज मैरिज है कि लव मैरिज है। आपके पार्टनर क्या बिजनेस करते हैं, ऐसा ना बोलना, ठीक है ये हो गया। कुन्ना गया रहा और सवाल है, आ गया आ गया। दीदी आप कभी राजस्थान के झुंझुनू स्टेट में भी आओ प्लीज दीदी, जरूर जरूर कोशिश करूंगी। दीदी अच्छी दिख रही हो, एम राजस्थानी सांचौर बिश्नोई, धन्यवाद। ससुराल कहाँ पर है? जोधपुर। हस्बैंड का फोटो बताओ। अभी नहीं। आपके हस्बैंड का क्या नाम है? अभी नहीं। मेरे हस्बैंड का नाम है, नहीं बताऊंगी, कुछ सीक्रेट सीक्रेट ही रहने दो, ठीक है। लगभग शादी का ही सवाल है, आपकी शादी कब होगी? मुझे भी आना है दीदी, जब भी होगी अपडेट मिल जाओगी जी, जरूर आइयो, मोस्ट welcome. सब गिफ्ट लेके आइयो, खाली हाथ कोई ना आइयो। <laughs> आप अपने हस्बैंड की फोटो, हे भगवान। आपसे कांटेक्ट करने का माध्यम? सोमराज बिश्नोई फ्रॉम बीकानेर जी, कांटेक्ट नहीं हो सके मेरो। ये आपके कौन लगते हैं? वो मेरे वो लगते हैं। शादी हो गई क्या? सिंगर तो कर लियो पर शादी कब करो? सिंगार तो कर लियो पर शादी कब करो?
डाबड़ी में आपका क्या रिश्ता है? मेरे जेठ जिठानी है। कहाँ हो आप अभी? वापस फलोदी जद ही आ गया जी मैं तो। शादी कब कर रहे हो बताओ, जिमण जिमण ने आवा। <laughs> जरूर जी। आपको राजस्थान में शादी करके कैसी फीलिंग आ रही है भाभी साहब? बहुत अच्छा लग रहा है जी। आप बहुत सुंदर हो, कभी जाजीवाल दौरा आओ, आपसे मिलना है। जरूर जी, अब काल आनो, लेकिन मैं लेट हो रात की मैंने घर पहुंचना तो जद मैं कौन जा पाया। जीजू की पिक सेम सवाल, आपकी शादी किससे है? सेम सवाल। आप भिन्यासर गांव को जानते हो क्या? नहीं जी। लाइफ पार्टनर की फोटो दीदी कभी जीजा जी को भी दिखा दो, हम आपकी स्टोरी लगाते हैं, वापस मेंशन नहीं करते यार। <laughs> जी मैं देख कौन पाऊँ, माफी चाहूँ। अंकित को रिश्तो भी कर दियो, बताओ कोई बढ़िया सी छोरी कर दिया। शादी धन धन तो माना चाहिए कोनी डिमांड है, रिपियो नारियल में मैं छोरी ले आऊंगा। अगला आपकी श्रद्धा अनुसार आपकी छोरी की दे, थोड़ो बहुत तो बांगी मर्जी है, लेकिन ना तो हम दहेज लेंगे, दहेज यानी कि बेड वगैरह फर्नीचर का कोई भी सामान लेंगे हम, पैसा एक रुपये और एक नारियल लेंगा बस। भी आपकी छोरी ने पांच जोड़ी सूट का दे दे और माने भेज दे सके छोरी, बस माने तो ही चाहिए। बस छोरी ठीक ठाक पढ़ी हुआ ज़्यादा ना भी होवे तो माने कोई दिक्कत कोनी, क्योंकि मारे लिए भी एमबीए कौन कर रखी। <laughs> लेकिन काम धंधो ठीक चले, कमावा बड़ी है। अंकित की बीनड़ी भी रही रही जुकर मैं मेरे घर में रही हूँ, मेरू भी दो चंदा बढ़िया रखा। शादी कब है आपकी दीदी? जीजू की फोटो दिखाओ, रिस्ट्रिक्टेड के हो कर रहे हो जीजू, चेहरा दिखा दो, आपकी शादी कब फिक्स हो रही है? यही ये सवाल है, के QNA का जवाब दूं। दी मैं आपको धर्म बहन बनाना चाहता हूँ जी, जो मुझे दिल से दी मानता है मैं उन सबकी बहन हूँ, ये तो फॉर्मेलिटी हो गई, ठीक है। आपके लव की स्टोरी पिक क्यों नहीं लगाती दीदी? क्योंकि जी लव स्टोरी नहीं है मेरी, अरेंज मैरिज है, फिर लव हुआ है, क्योंकि शादी होने में काफ़ी टाइम लग गया किसी रीज़न से, उनके पापा जी को एक्सपायर हुए अभी दो साल ही हुए हैं, तो उन्होंने इसलिए जल्दी नहीं की शादी, अब आगे कर लेंगा। तो टाइम काफ़ी मिल गया तो अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी, तो साथ में घूमने फिरने लग गए। लोग लव मैरिज करके घूमते फिरते हैं, हम रिश्ता होने के बाद घूम फिर रहे हैं, तो क्या दिक्कत है? पूरी ज़िंदगी भी तो बासा गई बितानी है मन, तो आ सोच थे सुधारो प्लीज़। दीदी मुझे आप बहुत अच्छे लगते हो, आपकी ड्रेसिंग सेंस भी बहुत बढ़िया है, धन्यवाद जी। कुछ नहीं पूछना, आप अच्छा वीडियो बनाते हो और बनाते रहो, thank you so much जी। सतीश जांगू, थारे फलानी जी के काम करे हो बता दियो जी, ठेकेदार है। लोहावट में कौन सा बालम है आपको मेंशन करो ना आपके राजा को, वो सोशल मीडिया पे कहीं नहीं है जी, मेरी वीडियो भी मेरे ही अकाउंट में देखते हैं।
आपकी एंगेजमेंट कब है एंड जीजू का फेस रिवील कब करोगे? जल्दी जल्दी रिंग सेरेमनी करेंगे जी, फरवरी लास्ट या मार्च जो भी रहता है प्लानिंग। अभी आगे आगे पोस्टपोन होने ला रहे हो, फिलहाल उन बांगा कोई एक्सपायर हो रहे है तो पल्ली चकी जाएगी भी बाद में, वरना फरवरी में करने की प्लानिंग थी पूरी पूरी हमारी वैलेंटाइन डे के आसपास ही। आप अपने हस्बैंड की पिक क्यों नहीं दिखाना दीदी? शादी कब कर रही हो? जीजू का चेहरा ये भगवान सेम ही सेम। शादी कब आपकी बताओ प्लीज प्लीज प्लीज। बिश्नोई में किस्सा होते खिचड़ा जी। दीदी आप इस पहनावा बहुत अच्छी लगती है, thank you. तुम्हारे हस्बैंड की पिक बताओ तनु जी। दे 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 दे। मैम मेरे को प्रमोशन करवाना है जी, जिसको भी प्रमोशन करवाना हो मैं रिप्लाई ना कर पाऊँ तो अंकित को मैसेज कर दिया करो। आड किंग ही है आड जी, आ मेरे भाभी जी की। Welcome भाभी जी इन राजस्थान, धन्यवाद जी। आपको कुशलावा आके कैसा लगा? बहुत ही अच्छा लगा जी, बहुत मान सम्मान दियो, मतलब दिलों आभार, धन्यवाद जी। राम राम Tanu bishnoi जी, आपकी वीडियो बहुत अच्छी लगती है। आप बोल रहे थे राजस्थान में शादी है तो हिसार में कौन करेगा? बारात तो जी मेरे घर ही आओगी। लोहावट कब आओगे दीदी? फिर लोहावट जी जल्दी आएंगे। आप क्या लगती है दीदी आपकी मोर मैर की मैरिज कब है? अच्छा, सबसे बढ़िया बात यह है कि आप खुले विचार के और किसी से कोई भेदभाव नहीं रखते। तो जी मैं ओपन माइंडेड भी हूँ और संस्कारों की जगह मन संस्कार भी पतो है, मन पतो होया करे कि जो जिठानी होवे, ससुरा होवे, सासू होवे, बांगा पग दाबना होवे। और अभी अभी मैंने सुदेवानंद जी के साथ पूरे 120 शब्दों का सच्चिदानंद जी के साथ हवन किया है। आप उनसे मेरे बारे में पूछ सकते हो। मैं गुण भी जानती हूँ और जाना औकात दिखानी चाहिए, वहाँ औकात दिखानी भी जानूँ। तो ओपन माइंडेड भी हूँ, इसलिए उन्होंने मुझे चूज़ किया है। राजस्थान में कौन सी जगह ससुराल है आपका? हम राजस्थान भीलवाड़ा। ठीक है। हर टाइम अपने अपने बिश्नोई होने के साथ ही बिश्नोई कल्चर का उजागर किया है और we are Bishnoism and we are proud of you. धन्यवाद जी। आप कभी बीकानेर की बाजू तहसील के गांव में आए हो? नहीं जी। सिस्टर ओशिया में आपका क्या रिश्ता और आपकी शादी कहाँ पर हो रही है जी? जोधपुर में हो रही है, तो ओशिया जोधपुर में ही आवे। दीदी आपके होने वाले हस्बैंड क्या काम करते हैं? बता चुकी हूँ। आपकी शादी हो गई क्या? नहीं जी। आपका ससुराल कहाँ है? दीदी आप बिश्नोई समाज का बहुत अच्छा पालन करती हो, पोशाक पहना करो, बहुत अच्छी लगती हो। लोग आपके बारे में बहुत कुछ गलत बोलते हैं, लेकिन हमें आप पे भरोसा है। Thank you so much. और पोशाक जी ब्याह बाद में ही पहरे, कुंवारी छोरियां सूट ही डालिया करे, जींस टॉप भी मैं पहन लिया करूं, ठीक है। वेस्टर्न अब डालना मैं बहुत कम कर दिया वैसे भी, तो पोशाक तो जी ब्याह बाद में डाल सकूं, अभी तो <laughs> सूट सलवार ही डालूंगी। हाँ, पोशाक सौ खातर मैं पहर के वीडियो बनाई। दिनेश खिचड़ सांचौर राजस्थान से आप? हम जी हिसार से। मैंने आपके हस्बैंड को देख लिया। ओ किसा का है बताइए जरूर है, अच्छा लग गया क्या थाने? हस्बैंड का फोटो भी लगा दो। आपकी सगाई हुई है, आपकी पसंद है या आपके मम्मी पापा की? मेरे मम्मी पापा की पसंद है जी, तभी हम इतना ओपन माइंडेड रहते हैं, तभी मेरी फैमिली इतनी खुश है। दीदी आपकी शादी कब है? आपके ससुराल बिश्नोई में जानी गोत्र में है क्या? नहीं जी। आपके हस्बैंड की पिक अभी तक स्टोरी में नहीं डाला है। तनुड़ी बता दे क्यों ब्याह करे। अच्छा, आप जब आए थे क्या अभी जब कुशलावा आए थे? हाँ जी। आपका ससुराल कहाँ है? यहाँ जोधपुर में। शादी कब कराओगे? हे भगवान, थारो बीन दिखा दियो। डेस्टिनेशन वेडिंग करोगे क्या आप? हबी का शुभ नाम? नहीं जी, डेस्टिनेशन वालो कोई प्लान को नहीं, जो रीति रिवाज होया करे छोरी बाप का आंगन हुई ब्याह के जावे तो अच्छो होवे, वो ही करांगा। अहमदाबाद बहुत सिंपल सोबर ही शादी करेंगे हम, पूरे रिचुअल्स के साथ, पूरे बिश्नोई कल्चर के साथ। शादी कब आपके आपके हस्बैंड फेस सीधे शादी, ये कौन है आपके साथ और आपके हस्बैंड की फोटो तो डालो दी। जवाब तो देते नहीं हो। तेरे ब्याह में थारा फैंस ने बुलाशो कि जरूर बुलाशा। थारो फेवरेट सिंगर पंजाबी बब्बू मान। राजस्थान में एज बेटी, एज ए बहू, as a friend, as a Rajasthani actor, अब बोल सकते हैं क्या आपको? हाँ जी। क्या नाम है आपके हस्बैंड का? आप सांचौर कब आ रहे हो? आपके ससुराल कहाँ है? भगवान, ए ये सवाल के जवाब दूं क्यों और पूछ लियो यार। दीदी आप अपने हस्बैंड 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 मिल सकते हो क्या बाड़मेर से? जरूर मिलेंगे जी, कभी भगवान ने चाहा तो। शादी का व्लॉग मिलेगा जरूर जी, आप तो शादी की डेट बता दो। दीदी मैं आपसे मिलना चाहती हूँ, क्या आप मुझे मिलोगे और कहाँ पर मिलोगे? मैं जी मेरे घर मिलूंगी, जरूर मिलेंगे, क्यों नहीं मिलेंगे। आपके घर का एड्रेस बता दो दीदी, मैं मिलने आ रहा हूँ प्लीज़। एड्रेस को नहीं बता सकूँ जी, सॉरी। शादी की तू ये थारी सग्गी जी, सग्गे ने बताओ ना जी, जी कौन होई? आपने जोधपुर में सगाई की है, शादी बिश्नोई से ही करोगे ना जी? डेफिनेटली। ये भगवान, आप बिल्कुल फिट हो दी, हम फिट की तो साठ किलो की तिहत्तर चौहत्तर की हो रही हूँ।
एक बात पूछनी थी अपने पापा को, अच्छा ये तो जी हो गया सेम ही फोटो। तो जी लगभग सारा सेम ही सवाल है, नेम बराबर बात है ठोकिया, ठीक है। और ये यहाँ सवाल ख़त्म होते हैं, आगे कोई फोटो है जो भी है गाने गुने की प्रमोशन की कोई पड़ी है, लगभग सबका सेम ही सवाल आ, तो मैं सेम क्वेश्चंस वगैरह जो भी है बार बार पढ़ना जरूरी कौन समझे, जत्ता हुआ रिप्लाई कर दिया। और अठारह मिनट को लोग हो गए <laughs> सेम ही सेम सवाल के जवाब दूँ QNA में। आप अगली बार जब भी मैं QNA का बोलूँ तो कोई और सवाल करना, मेरे ब्याह ना छोड़ के सबको जवाब दे चुकी हूँ। रिंग सेरेमनी जल्दी कर लेंगे, रिश्ता रास्ता जी पक्का हो रही है, सारा सिस्टम हो रही है जो होना चाहिए, ठीक है। तो थारों ज़्यादा तुम्हारे रिश्तेदार हम ज़्यादा भड़क हो रही है। <laughs> और जो मुझसे प्यार करते हैं बांगो बहुत बहुत धन्यवाद। और जो नफरत करे और जो मेरा आसा पासा का रिलेटिव सुन लियो, जो फेक आईडी बना बना के जीरो फॉलोइंग जीरो ही फॉलोवर और जीरो ही पोस्ट अला कमेंट करो नहीं औकात है तो आपकी रियल आईडी हूँ, मेरे कन कमेंट करो, फिर मैं तुम लोगों को बहुत अच्छे से जवाब दूंगी। रियल आईडी से मैसेज करो, बकवास न को करो। और जी जब तरक्की होने लग जाती है ना किसी इंसान की तो उसका कुछ कर तो नहीं सकते, लेकिन बदनामी शुरू करते हैं, बस बे ही काम शुरू हो रहे हैं, बे ही फालतू का, बे ही फिजूलों का। मेरे लड़के भी दोस्त है, लड़कियां भी दोस्त है। जिन लड़के दोस्तों के साथ मैंने कभी पुराने टाइम में वीडियो डाल रखी है उनके साथ बेफालतू में नाम जोड़ जोड़ के बकवास कर रहे हो, तो ऐसा कुछ नहीं है। आज के टाइम में लड़के दोस्त भी होते हैं, लड़कियां भी दोस्त होती है। और मेरे होने वाले हस्बैंड को मेरे सारे दोस्तों के बारे में, मेरा पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर सब कुछ बहुत अच्छी ढाल पतो है। तो थे बिल्कुल भी तिनका तोड़ने की कोशिश ना करो, थारे कुछ भी करणो मेरो रिश्तो कौन टूटे, की भी हालत में कौन टूटे, यमराज भी आजे तो भी कौन टूटे, because he loves me इतो सारा, ठीक है। तो ये है थंबनेल के बनाऊंगा <laughs> जो भी है, तो जो भी है जितना भी हो सके पॉसिबल मैं जवाब दे दिया। लगभग सबका सेम सवाल है। Thank you so much. और कोशिश करूँगी आगे व्लॉग जारी रखूँ। अभी बाहर जाने की प्लानिंग बन रही है हमारी, काम से रिलेटेड नए बिजनेस के लिए मुझे बाहर जाके आना है, तो हम जाएंगे। अंकित महाराज जी नहा के रेडी हो चुके हैं, सुबह का टाइम हो रहा है नौ बज गया, मैं नहा हो के सिर धो के रेडी हूँ। अब मैं करूँगी हवन। तो bye bye, tata, love you.